Assalamualaikum. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ nobake केक की रेसिपी। ये मैंने strawberrycake बनाया है और ये बहुत ही जल्द बन जाता है। ये इतनी इजी रेसिपी है कि इसको देखकर हर कोई केक बना सकता है, जो नहीं बना पाता है वो भी बना लेगा। तो आइए इस इजी सी velentinedayspecial recipe को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। केक बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बॉल में वन फोर्थ कप पानी लिया है और इसमें मैं थ्री टीस्पून शुगर ऐड कर दूँगी और इसको मैं एक स्पून से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें वन टीस्पून स्ट्रॉबेरी सिरप डालूँगी और इसको भी इसमें मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और अब हम इसको साइड कर देंगे। इसके बाद हम पाँच ब्रेड के स्लाइस लेंगे तो और इसके जो हम एजेस हैं ना वो उसको कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने सभी एजेस को कट कर लिया है और अब इन एजेस के मैं ब्रेड क्रम्स बना लूँगी, तो इनको मैं अलग रख दूँगी। अब मैं एक बॉल में स्ट्रॉबेरी जैम लूँगी और इसे मैं थोड़ा सा इस तरह से बीट कर लूँगी। तो ये देखिए बीट हो चुका है। मैंने यहाँ पर दो कप विप्ड क्रीम ली है। अब मैं ये बीट किया हुआ जैम इस क्रीम में ऐड कर दूँगी और अब इसमें मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब हम एक प्लेट लेंगे, इसमें हम बीच में ये सेंटर में हम क्रीम लगा देंगे और फिर इसके ऊपर हम एक ब्रेड रखेंगे और इसे हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे। तो इस पे मैंने अच्छे से देखिए इसको पेस्ट कर दिया है और अब मैं इसके ऊपर शुगर सिरप लूँगी और उसको इस ब्रेड के ऊपर इस तरह से स्प्रेड कर दूँगी। शुगर सिरप लगाने के बाद हम इसके ऊपर क्रीम अप्लाई करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम पूरे में क्रीम को स्प्रेड कर देंगे।
और यही प्रोसेस हम सभी ब्रेड के साथ करेंगे जो हमने पांच ब्रेड लिए थे। इसी तरह से वन बाय वन हम सभी लेयर लगा देंगे। सेम प्रोसेस है, पहले हमें शुगर सिरप अप्लाई करना है, उसके बाद हम लगाएंगे। तो बस हम इस तरह से सभी ब्रेड के ऊपर क्रीम और शुगर सिरप लगा देंगे। देखिए ये सब ब्रेड लग चुके हैं और अब मैं इसकी साइड पर क्रीम लगाऊंगी। इस तरह से अब हम इसकी सभी साइडों को क्रीम से कवर कर देंगे। तो देखिए मैंने सभी साइडों को क्रीम से कवर कर दिया है और अब मैं इसे थर्टी मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूंगी। अगर इसकी साइड में क्रीम वगैरह गिर जाती है तो आप उसको टिश्यू पेपर साफ़ कर दीजिएगा। अब मैंने यहाँ पर स्ट्रॉबेरी ली है और इन स्ट्रॉबेरी को मैंने दो शेप में काटा है। तो देखिए मैंने ये स्ट्रॉबेरी को दो शेप में काट कर रख लिया है। तो 30 मिनट के बाद मैंने फ्रिज से केक को निकाला। देखिए ये पूरी तरह से सेट हो चुका है और अब इसको हम स्ट्रॉबेरी से डेकोरेट करेंगे। आपको जो शेप चाहे पसंद आए और जिस तरह से आप डेकोरेट करना चाहें उस तरह से आप अपने केक को डेकोरेट कर सकते हैं। मैं तो इस तरह से कर रही हूँ। आप देख सकते हैं ये हमारा केक बनकर तैयार हो चुका है। तो देखिए आप कितना इजी केक बनाना है और इस केक को तो बिगनर्स भी बना सकते हैं और जो लोग ये मानते हैं कि हम केक नहीं बना पाएंगे वो भी इस केक को बना सकते हैं। तो आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को फॉलो करें, ज़रूर बनाएं और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, हो सके तो कमेंट भी करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।